जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel GK study point. तो वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं gk के टॉप थर्टी क्वेश्चन। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, बिजली का हीटर किस धातु से बना होता है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नाइक्रोम से बना होता है। ये एग्ज़ाम में ये भी, ये भी आ सकता है कि बिजली का हीटर नाइक्रोम से क्यों बना होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि इसका रेसिस्टेंस बहुत हाई होता है, इसलिए यह नाइक्रोम से बना होता है। रेसिस्टेंस का मतलब होता है प्रतिरोध, यानी अपोज करना। बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, अप्राकृतिक रूप से फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? हमारे ऑप्शन है option A ethylene, option B carbon dioxide, option C acetylene, option D ammonia. तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option B, sorry option A ethylene का प्रयोग किया जाता है। फोर्थ क्वेश्चन है, एक्सरे का आविष्कार किसने किया? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कोनराड रांटजन ने एक्सरे का आविष्कार किया। अगला क्वेश्चन है, कौन सी जनजाति वृक्षों पर निवास करती है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पिग्मी जनजाति वृक्षों पर निवास करती है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम पुस्तक मुद्रित करने वाला देश है। हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चीन विश्व का प्रथम पुस्तक मुद्रित करने वाला देश है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर का कौन सा अंग बिजली पैदा कर सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिमाग बिजली पैदा कर सकता है, जो 12 से 15 वाट तक बिजली पैदा कर सकता है। आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, फ्यूचर फ्यूल यानी भविष्य का ईंधन किस गैस को कहा जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हाइड्रो हाइड्रोजन को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए न्यूटन ने की थी गुरुत्वाकर्षण की खोज। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, सात पहाड़ियों का नगर किसे कहा जाता है? ऑप्शन है ए रोम, बी रूस, और ऑप्शन सी है थाईलैंड, ऑप्शन डी है अमेरिका। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option option A Rome Italy को कहा जाता है सात पहाड़ियों का नगर।
अगला क्वेश्चन है, मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तांबा यानी कॉपर। तांबा का प्रयोग मनुष्य ने सबसे पहले किया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1922 में हुई थी हड़प्पा सभ्यता की खोज। अगला क्वेश्चन है, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हड़प्पा भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश। कागजी मुद्रा मतलब नोट जारी करने वाला देश। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चीन। अगला क्वेश्चन है, विश्व के प्रथम विश्वविद्यालय का क्या नाम है? ऑप्शन है पेरिस विश्वविद्यालय, तक्षशिला विश्वविद्यालय, असम विश्वविद्यालय, इलाहाबाद विश्वविद्यालय। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तक्षशिला विश्वविद्यालय विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रडार में किस प्रकार की तरंगें होती हैं? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है, चमगादड़ अंधेरे में क्यों उड़ पाती है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अल्ट्रासोनिक वेव से उड़ पाती है चमगादड़ अंधेरे में। अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी टंगस्टन का बना होता है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, घरों में विद्युत संयंत्र किसमें जोड़े जाते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी समांतर में जोड़े जाते हैं। समांतर में यानी पैरेलल में जोड़े जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, आँख के लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा सही रखी जाती है? हमारे ऑप्शंस है ए सिलियरी मसल्स यानी मांसपेशियाँ, बी है रेटिना और सी है आइरिस और डी कार्निया। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिलियरी मांसपेशियाँ यानी सिलियरी मसल्स। अगला क्वेश्चन है, संतरे में कौन सा विटामिन अधिक होता है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विटामिन सी अधिक होता है संतरे में। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे प्राप्त किया जाता है? तो ऑप्शन है अमोनिया, जिप्सम, कार्बन और सोडियम। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जिप्सम से प्राप्त किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। आते हैं अगले क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन है, डीएनए की खोज किसने की थी? ऑप्शन है डाल्टन, वाटसन और क्रिक, खुराना, रदरफोर्ड। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वाटसन और क्रिक। और आपको एक एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो डीएनए का फुल फॉर्म डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, समुद्रगुप्त को दी गई है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? हमारे ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्य निकलता है पूरे भारत में। आते हैं ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, चंद्रमा पर मानव भेजने वाला विश्व का प्रथम देश है। ऑप्शन है ब्राजील, चीन, भारत, अमेरिका। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन डी, अमेरिका विश्व का प्रथम देश है चंद्रमा पर मानव भेजने वाला। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप का क्या नाम है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। अगला क्वेश्चन है, किस देश में इनकम टैक्स नहीं लगता है? तो हमारे ऑप्शन हैं मोनाको, यूरोप, रूस, भारत, नेपाल। हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मोनाको यूरोप में इनकम टैक्स नहीं लगता है। अगला क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम ने हाल ही में एक हज़ार शतक पूरे कर लिए हैं? तो हमारा ऑप्शन है भारत, इंग्लैंड और श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया ने अपने एक हज़ार इंटरनेशनल क्रिकेट में पूरे कर लिए हैं। आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? ऑप्शन है लैक्टोमीटर, बैरोमीटर, फैदोमीटर या मैनोमीटर। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लैक्टोमीटर से मापी जाती है। दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो लैक्टोमीटर से मापी जाती है।